आकाशवाणी मध्यप्रदेश से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं राना शाहिद। पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण में राज्य के छह लोकसभा क्षेत्रों में 26 अप्रैल को होगा मतदान। कल थम जाएगा चुनाव प्रचार। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI कल सागर और हरदा में सभाओं के बाद भोपाल में करेंगे रोड शो। बोर्ड पैटर्न पर हुई पांचवीं और आठवीं की परीक्षाओं के परिणाम घोषित और प्रदेश में छिंदवाड़ा सहित कई जिलों में आंधी और बारिश, ओले भी गिरे। अब समाचार विस्तार से। लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण में प्रदेश के छह लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों में 26 अप्रैल को सुबह सात से शाम छह बजे तक मतदान होगा। इन क्षेत्रों में कल शाम छह बजे से चुनाव प्रचार बंद हो जाएगा। दूसरे चरण में टीकमगढ़, दमोह, खजुराहो, सतना, रीवा और होशंगाबाद में मतदान होना है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी अनुपम राजन ने बताया कि संसदीय निर्वाचन क्षेत्र में मतदान समाप्ति के लिए निर्धारित समय के 48 घंटे से पहले से चुनाव प्रचार बंद करने का प्रावधान है। प्रचार प्रसार समाप्त होने की समय सीमा के बाद बाहरी क्षेत्र के व्यक्तियों को, जो उस लोकसभा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र में मतदाता नहीं है, उन्हें वह निर्वाचन क्षेत्र छोड़ना होता है। इसके लिए सघन निगरानी अभियान चलाया जाता है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI कल प्रदेश के दौरे पर रहेंगे। श्री मोदी कल सागर और हरदा में सभा करने के बाद भोपाल में रोड शो करेंगे। यह रोड शो करीब एक किलोमीटर का होगा। श्री मोदी कल दोपहर बारह बजे सागर लोकसभा क्षेत्र में पहुंचेंगे और यहां बड़तूमा में जनसभा को संबोधित करेंगे। इसके बाद प्रधानमंत्री बैतूल लोकसभा क्षेत्र में आने वाले हरदा जिले में जनसभा को संबोधित करेंगे। इसके बाद शाम सात बजे प्रधानमंत्री भोपाल पहुंचेंगे। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने बताया कि श्री मोदी मालवीय नगर स्थित तिराहे से खुले रथ पर सवार होकर मेजर नानके पेट्रोल पंप तिराहा तक पहुंचेंगे। उन्होंने बताया कि रोड शो के दौरान लगभग 200 मंच स्थलों से प्रधानमंत्री का स्वागत किया जाएगा। इस दौरान कलाकार, साधु, संत सहित अलग अलग वर्गों के लोग श्री मोदी का स्वागत करेंगे। प्रदेश में लोकसभा चुनाव के दौरान सी विजिल ऐप पर थ्री तीन हजार सात सौ सत्तावन शिकायतें प्राप्त हुई हैं। इन सभी शिकायतों का त्वरित निराकरण कर दिया गया है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी अनुपम राजन ने बताया कि मुख्य रूप से ग्वालियर में तीन सौ इक्यासी, सागर में दो सौ पंचानवे, उज्जैन में दो सौ सत्तावन, दमोह में दो सौ चौबीस और मुरैना में एक सौ चौरासी शिकायतें प्राप्त हुई हैं। प्रदेश के अन्य जिलों से भी इस प्रकार की शिकायतें मिली हैं। श्री राजन ने बताया कि नागरिक को आचरण संहिता के उल्लंघन से जुड़ी किसी भी घटना की जानकारी होने पर फोटो या वीडियो सी विजिल ऐप पर अपलोड करना होगा। शिकायत मिलने पर अगले सौ मिनट में कार्रवाई की जाएगी।
प्रादेशिक समाचार एकांश आकाशवाणी मध्यप्रदेश द्वारा लोकसभा चुनाव में शत प्रतिशत मतदान सुनिश्चित करने के लिए जनता की आवाज आकाशवाणी के साथ नामक एक खास कार्यक्रम शुरू किया गया है। इसमें हम आम लोगों द्वारा वोट डालने के लिए की जा रही अपील को शामिल कर रहे हैं, जिससे अन्य श्रोता भी मतदान के लिए प्रेरित हों। आप भी अपनी आवाज में मतदान के महत्व पर केंद्रित अधिकतम 40 सेकंड का एक बढ़िया सा वीडियो संदेश रिकॉर्ड करिए और हमारे व्हाट्सएप नंबर नौ चार शून्य छह पाँच दो तीन शून्य तीन पाँच पर अपने नाम और निवास स्थान के नाम के साथ भेज दीजिए। हम आपके संदेशों को प्रतिदिन समाचारों के साथ प्रसारित करेंगे और हाँ, आप भी मतदान अवश्य करिए। अब सुनते हैं शिवपुरी में जिला पंचायत सीईओ उमराव सिंह मरावी की अपील।
मैं उमराव सिंह मरावी, जिला पंचायत सीईओ शिवपुरी, स्वीप के नोडल अधिकारी होने के नाते मैं शिवपुरी वासियों से आग्रह करना चाहूँगा कि इस बार लोकसभा निर्वाचन 2024 में जो कि हमारे यहाँ 7 मई को मतदान होना है, सभी मतदाता चाहे वो दिव्यांग हों, बुजुर्ग हों, युवा हों, महिलाएं हों, सभी को बढ़ चढ़कर मतदान में भाग लेना है और शिवपुरी को एक नए ऊंचाइयों में ले जाना है और अधिक से अधिक मतदान करके ये पिछला रिकॉर्ड जो हमारा 2019 में चौंसठ परसेंट था उससे हम ज़्यादा करने का प्रयास करेंगे। यही मेरी सभी मतदाताओं से आग्रह है।
अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का।
ये समाचार आप AKASHWANI BHOPAL से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। स्कूल शिक्षा विभाग ने बोर्ड पैटर्न पर हुई पांचवीं और आठवीं की परीक्षा का रिजल्ट घोषित कर दिया है। इन दोनों परीक्षाओं में करीब 24 लाख विद्यार्थी शामिल हुए थे। पांचवीं की बोर्ड परीक्षाओं का आयोजन 6 से 13 मार्च और कक्षा आठवीं की परी, वार्षिक परीक्षाएं 6 से 14 मार्च तक आयोजित की गई थीं। कक्षा पांचवीं नब्बे दशमलव नौ सात फीसदी रहा है। इसमें सरकारी स्कूल का इक्यानवे दशमलव पाँच तीन और निजी स्कूल का परीक्षा परिणाम नब्बे दशमलव एक आठ फीसदी रहा है। मदरसों का परिणाम तिहत्तर दशमलव दो छह फीसदी रहा है। कक्षा आठवीं का रिजल्ट सत्यासी दशमलव सात एक फीसदी रहा है। सरकारी स्कूल का छियासी दशमलव दो दो फीसदी, प्राइवेट स्कूल नब्बे दशमलव छह शून्य फीसदी और मदरसा के सड़सठ दशमलव चार शून्य फीसदी छात्रों ने बाजी मारी है।
प्रदेश भर में अधिक से अधिक मतदान सुनिश्चित करने के लिए हर स्तर पर प्रयास किए जा रहे हैं। नर्मदापुरम विधानसभा के मतदान केंद्र क्रमांक 24 में मतदाताओं को जागरूक करने के लिए ग्राम पंचायत के प्रशासनिक अमले की ओर से रैली निकाली गई। इस दौरान परिवारों से संपर्क कर 26 अप्रैल को मतदान की अपील की गई। गुना में होम वोटिंग के लिए गठित मतदान दलों का प्रशिक्षण कल से शासकीय पीजी कॉलेज के सेमिनार हॉल में आयोजित किया जाएगा। धार महू लोकसभा से भाजपा अधिकृत प्रत्याशी श्रीमती सावित्री ठाकुर ने आज अपना नामांकन पत्र जमा किया। वहीं कांग्रेस प्रत्याशी राधेश्याम मुवेल कल अपना नामांकन पत्र दाखिल करेंगे। नीमच में मुख्य डाकघर के बाहर हस्ताक्षर अभियान और सेल्फी पॉइंट का शुभारंभ सीएम राइज प्राचार्य किशोर सिंह जैन ने किया। शिवपुरी जिले में मतदाता जागरूकता के लिए 25 अप्रैल को साय सात बजे से तात्या टोपे प्रांगण में एक शाम मतदाता के नाम कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। देवास जिले में शासकीय महाविद्यालय टोंक खुर्द के विद्यार्थियों एवं स्टाफ द्वारा रन फॉर डेमोक्रेसी का आयोजन कर मतदाता जागरूकता का संदेश दिया। आगरमालवा नगर पालिका के तत्वावधान में बड़ौद रोड चौराहे पर आयोजित किए गए मतदाता शपथ कार्यक्रम में बैंक कर्मियों एवं आम नागरिकों को नैतिक मतदान की शपथ दिलाई गई। छतरपुर जिले में जिला निर्वाचन अधिकारी संदीप जीआर ने लवकुश नगर के शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय से मतदाता जागरूकता बाइक रैली को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा आज प्रदेश के दौरे पर थे। उन्होंने कई चुनावी सभाओं को संबोधित किया। रीवा में सभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा, हर चुनाव में लोक लुभावने वादे करना और उसके बाद भूल जा, जाना कांग्रेस की नीति है। सारे परिवार की पार्टियां इकट्ठी हो गई हैं। इनको मैं, मेरा बेटा, बेटी और दामाद के बाहर कुछ नहीं दिखता। मजबूत सरकार की जरूरत बताते हुए श्री नड्डा ने कहा कि 10 साल पहले आप ही कहते थे कि कोई बदलाव नहीं आएगा, लेकिन आप लोग ही कह रहे हैं कि देश बदल चुका है। विकसित भारत के लिए हमें स्थिर, मजबूत और निर्णायक सरकार की जरूरत है। वहीं टीकमगढ़ में चुनावी सभा में श्री नड्डा ने कहा कि कांग्रेस ने न अंतरिक्ष छोड़ा, न आसमान छोड़ा, न समुद्र छोड़ा और न धरती छोड़ी। इन लोगों ने तीनों लोक में घोटाले किए हैं। श्री नड्डा 21 दिन में तीसरी बार प्रदेश के दौरे पर आए थे। प्रदेश में मौसम के तेवर बदले हुए हैं। छिंदवाड़ा में आंधी बारिश के साथ ओले गिरे। मौसम विभाग के अनुसार बैतूल, पांढुर्णा, सिवनी, मंडला, डिंडौरी, मऊगंज में बिजली चमकने के साथ मध्यम तूफान आ सकता है। ओले भी गिर सकते हैं। रीवा, सतना के चित्रकूट, शहडोल, जबलपुर, मैहर, उमरिया, अनूपपुर, बालाघाट, सीधी और सिंगरौली जिलों में बिजली गिरने के साथ हल्की गरज के साथ बारिश हो सकती है। पश्चिमी विक्षोभ सहित विभिन्न मौसमी कारणों से पिछले चार दिनों से प्रदेश के कई जिलों में बारिश हो रही है, जो 25 अप्रैल तक होती रहेगी।
अब कुछ समाचार संक्षेप में। नीमच में जनपद पंचायत मनासा की सभी 102 ग्राम पंचायत में पर्यावरण संरक्षण एवं मतदाता जागरूकता अभियान के तहत सिंगल यूज प्लास्टिक को एकत्रित कर स्वच्छता की शपथ दिलाई। बैतूल में चुनाव ऑब्जर्वर प्रदीप ठाकुर ने मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल के प्रत्याशी और प्रतिनिधियों से ईवीएम के रैंडमाइजेशन की प्रक्रिया के दौरान कहा कि निष्पक्ष, पारदर्शी एवं स्वतंत्र मतदान के लिए आपके सहमत होने तक रैंडमाइजेशन की प्रक्रिया दोहराई जाएगी। प्रदेश भर में हनुमान जयंती पर मंदिरों में विशेष पूजा अर्चना की जा रही है। भंडारे और शोभा यात्रा जैसे आयोजन भी हुए। जबलपुर, डिंडौरी, देवास, बैतूल, मुरैना, नीमच जिलों में भी विशेष आयोजन हो रहे हैं। मंडला में आज फिर मौसम बदल गया। गरज चमक के साथ तेज बारिश हुई है और हल्की ओलावृष्टि भी हुई। आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।